Mann Sundar सोमवार से शनिवार रात साढ़े आठ बजे सिर्फ दंगल टीवी पर।
प्रतीक के पापा, हे भगवान, ये क्या हो गया?
पापा जी,
हाँ, क्या हुआ?
उठो।
बेटा,
ये, ये क्या है? तुम साथ थी ना इनके, फिर ये हुआ कैसे?
बस सॉरी, वो वो मैं पेंटिंग देखने के लिए थोड़ा सा आगे आ गई थी।
चलो अब नरेश ठीक है तो प्रतियोगिता के विजेता की घोषणा करवा देते हैं ताकि नरेश आराम कर सके। हाँ?
नरेश तो ठीक है ना बेटा? Ruchita, आंचल, चलो तुम दोनों अपनी अपनी तस्वीरें दिखाओ।
मेरे नज़र में घर की मुखिया पापा जी है। इस घर के कर्ता धर्ता है वो। उन्होंने ये व्यापार शुरू किया है और इस घर को, इस परिवार को संभाला है। आज हम जो भी है सब इनकी बदौलत है।
ठीक है, अब Ruchita तुम दिखाओ तस्वीर।
दादी जी, मेरी पेंटिंग तो अधूरी रह गई।
अरे ये तो सच में अधूरी है, इसमें तो आँख नाक कुछ बने ही नहीं है।
दिखने में फिर भी बहुत सुंदर है, एकदम नीलम की परछाई लग रही है, है ना?
Ruchita, घर की मुखिया में तुमने मेरी तस्वीर बनाई है।
जी दादी जी, मेरे लिए इस घर की मुखिया आप ही, क्योंकि आप इस घर की बड़ी हैं, पापा जी की माँ है आप। आज पापा जी अगर कामयाबी के इस मुकाम पर पहुंचे हैं तो वो सिर्फ आपके संस्कारों की वजह से पहुंचे। अगर उन्होंने आज इतना कुछ हासिल किया है तो वो सिर्फ आपकी वजह से किया है दादी जी। और जब हमारे माता पिता हमारे साथ हों तो उनसे बड़ी दौलत, उनसे बड़ा मुखिया तो और कोई हो ही नहीं सकता।
फिर भी तस्वीर तो अधूरी रह गई ना। इस प्रतियोगिता के विजेता तो मेरी बहू आंचल ही है।
दादी आपको आने की जरूरत नहीं है, मैं आपके पास आ जाती हूँ।
इस प्रतियोगिता की विजेता और सर्वगुण संपन्न बहू सिर्फ Ruchita है।
नहीं माँ जी, ये तो गलत है। Ruchita ने आपको घर का मुखिया क्या बना दिया? आपने तो आपने तो उसे विजेता घोषित कर दिया। ये ये कंगन पहना रही हैं आप उसे, ये सही नहीं है माँ जी।
ये फैसला तो हम तस्वीर देखने से पहले ही कर चुके थे, क्यों बहनों?
बिल्कुल, असली बहू तो वही है जिसके लिए अपनी जीत से ज्यादा अपने ससुर की जान मायने रखती है और उसके हाथों का बहता हुआ खून साफ साफ बता रहा है कि इस घर के लिए और घर वालों के लिए Ruchita कुछ भी कर सकती है।
इस कंगन की हकदार मैं तब बनूंगी जब पापा जी को मैं पूरी तरीके से ठीक कर दूंगी। तब तक आप इसे अपने पास मेरी अमानत के तौर पर रखिए।
मैं जानता था ये कंपटीशन तुम ही जीतोगे Ruchita, क्योंकि तुमसे बेस्ट और कोई हो ही नहीं सकता। तुम जीतने के ही लायक हो, बस मैं तुम्हारे लायक नहीं। I failed you Ruchita. मैंने तुम्हें हरा दिया, मैंने हमारे प्यार को हरा दिया Ruchita.
अच्छा तो नीलम बहन, अब हम चलते हैं। जब नरेश जी ठीक हो जाएंगे तो फिर मिलने आएंगे। नमस्ते।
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 पापा जी,
आप चाहते थे ना कि मैं जीतूं, देखिए मैं जीत गई।
अब मैं आपको और लाचार महसूस नहीं करने दूंगी। मैं आपको ठीक करके रहूंगी पापा जी।
तुम सर्वगुण संपन्न बहू होगी Ruchita, लेकिन मैं अवगुण संपन्न हूँ। वो कड़ा तो मैं तुमसे छीन के ही रहूंगी। अब जब Ruchita पूजा करने आएगी और धड़ से गिर के अपना सर फोड़ेगी, तब जाके मेरी कल की आग थोड़ी शांत होगी। मैं इस Ruchita के लिए जब भी कुछ करना चाहती हूँ, पता नहीं उसमें ये हुक्म सा कहाँ से टपक जाते हैं।